साहब हमारे साथ हैं, मौजूदा सांसद हैं चुरू से, उनसे पूछते हैं क्या वजह रही कि इतने बेवफा हो गया बीजेपी से।
देखिए, ते बहुत लंबा राजनीतिक सफर है मेरे परिवार का। 47 इयर्स से हम राजनीति के अंदर है। 1991 में आदरणीय भैरव सिंह शेखावत साहब ने हमारे को, एक सरपंच थे मेरे पिताश्री, उनको पार्टी ज्वाइन करवाई थी। 168 वोटों से शुरुआत करी थी हमने बीजेपी की। पहली बार हिंदुस्तान के इतिहास में भारतीय जनता पार्टी चूरू से जीत के आई थी। वो सफर लंबा है, बहुत मेहनत करी हम लोगों ने। समय ऐसे भी आए जी बीजेपी की सिर्फ दो ही सीटें जीत के आई थी राजस्थान के अंदर, उसमें मेरे पिताजी का भी नाम शामिल था। वक्त बदला, हम काम करते गए। 2014 में पिताजी को मौका न देके मुझे मौका दिया गया। 10 साल से काम कर रहे थे। मैंने हमेशा एक्स के Twitter के मार्फत, एक्स के मार्फत भी बात पूछी थी कि मेरा गुनाह क्या है। काम कर रहे थे, ईमानदारी से कर रहे थे, कभी आज तक कोई ब्लेम नहीं, कभी मैंने कोई ऐसी हेडलाइन भी नहीं बनाई होगी मेरे जीवन के अंदर जहां मैं किसी जाति, किसी समाज, किसी धर्म के बारे में मैं कुछ बोला हो। तो क्या ऐसा?
आपने राजेंद्र राठौड़ साहब को हराने का काम किया, जयचंद आपको पार्टी में बुलाया गया, उन्होंने आपको जयचंद बुलाया, तो क्या उसका खामियाजा आपको उठाना पड़ा? आपका टिकट बताया गया, वही बड़ी वजह रही।
देखिए, मैं इस बारे में इतना कहना चाहता हूं कि उन्होंने चूरू की नहीं, पूरे राजस्थान की टिकट बांटने का ठेका लिया हुआ था। उन्होंने पूरे क्षेत्र में टिकट बांटी, सीट उन्होंने अपनी बदली। राजस्थान के चूरू जिले के जिला अध्यक्ष और उनकी पूरी टीम, 25 लोग होते हैं पर 56 थे, उन्हीं ने बनाए। उन्होंने मुझे तो कभी बुलाया तक भी नहीं। और जब चुनाव लड़ खुद रहे हैं, सीट खुद बदल रहे हैं, बंटवा खुद रहे हैं और इल्जाम किसी और पर, ये कैसे आप कर सकते हो? ये तो कोई तरीका ही नहीं ना। तो ये तो बिल्कुल जबरदस्ती का ब्लेम गेम हो गया। मुझे आज तक बुलाया नहीं। और 2008 में जब तारानगर में जीते थे राजेंद्र जी, उस समय मेरे पिताजी का चूरू से डायरेक्ट रोड जाती तारानगर की, पर कभी डायरेक्ट नहीं जाया करते थे वो। वो चूरू से आते थे राजगढ़, पिताजी को गाड़ी में उठाते थे और फिर जाया करते थे तारानगर। लोगों के इमोशन थे और खुद को मंथन करना चाहिए कि कांग्रेस के सिटिंग विधायक के द्वारा वहां पे कनाल सिस्टम को अपनाया गया। बहुत बड़ी मेहनत हुई और उन्होंने काम किया था। पब्लिक का रेज था और पब्लिक ने इलेक्शन लड़ा था। लोगों में ब्लेम डालने से काम चलता नहीं है, खुद का इतिहास देखेंगे तो मालूम पड़ जाएगा।
चूरू से जीतेंगे आप कांग्रेस टिकट पर?
पार्टी मौका देगी तो जनता जीतेगी।
जनता जीतेगी, rahul kaswan साहब का ये कहना है। यहाँ पे ये कहते हुए दूसरों पर ठीकरा फोड़ना सही नहीं, खुद अपने आप बीजेपी के दिग्गज नेता हारे और हम पर जो है निशाना साधा गया, जो कि सही नहीं है। लगातार उनकी पार्टी में जिस तरह से अवमानना हुई और उनका तिरस्कार हुआ, उसको लेकर परेशान थे, इसलिए कांग्रेस कांग्रेस का दामन थाम लिया। इसी तरह से चुनावी मौसम में लगातार आया आयाराम गयाराम नेताओं का दौर और सिलसिला चल पड़ा है। कैमरा पर्सन कृपाल सिंह के साथ मौसमी सिंह।